Friends, welcome to my YouTube channel school of knowledge. आज मैं आपके लिए जीव विज्ञान विषय की पाठ्य योजना लेकर आई हूँ, जिसका प्रकरण है संतुलित आहार। आइए देखते हैं कि पाठ्य योजना कैसे बनाएँगे। इसके लिए सबसे पहले हम ऊपर लिखते हैं पाठ्य योजना संख्या, उसके बाद लिखेंगे छात्राध्यापक या छात्राध्यापिका का नाम, फिर लिखेंगे विद्यालय का नाम। उसके बाद हम एक टेबल बनाएँगे जिसके अंतर्गत हम लिखेंगे दिनांक, कक्षा, विषय, उप विषय, चक्र और अवधि। ठीक है, कक्षा ये कक्षा छः के लिए विषय प्लान है और उप विषय हमारा क्या है, जीव विज्ञान है। ठीक है, उसके बाद हम बनाते हैं, लिखते हैं प्रकरण। प्रकरण है हमारा संतुलित आहार। उसके बाद प्रकरण के बाद नंबर आता है सामान्य उद्देश्य का। सामान्य उद्देश्य सारे ही lesson plan के लिए एक ही होता है, तो सामान्य उद्देश्य मैंने क्या किया है कि डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिख दिया है। उसके बाद नंबर आता है विशिष्ट उद्देश्य का। विशिष्ट उद्देश्य में तीन तरह के बारे में लिखेंगे। कौन कौन से तीन तरह के हैं? ज्ञानात्मक उद्देश्य, बोधात्मक उद्देश्य और क्रियात्मक उद्देश्य। ज्ञानात्मक उद्देश्य क्या है कि छात्रों को संतुलित आहार के बारे में जानकारी प्राप्त हो सकेगी। बोधात्मक उद्देश्य छात्र संतुलित आहार के महत्व को समझ सकेंगे और क्रियात्मक उद्देश्य में लिखेंगे कि छात्र संतुलित आहार को अपने भोजन में ग्रहण कर सकेंगे। विशिष्ट उद्देश्य के बाद नंबर आता है सहायक शिक्षण सामग्री का। सहायक शिक्षण सामग्री में हम लिखेंगे कि कक्षा उपयोगी आवश्यक सहायक सामग्री। पूर्व ज्ञान में लिखेंगे कि छात्र संतुलित आहार के बारे में सामान्य जानकारी रखते हैं। उसके बाद हम निकालेंगे प्रकरण। प्रकरण निकालने के लिए हम एक टेबल बनाते हैं और उसको ऐसे बच्चों से प्रश्न पूछा जाता है। टेबल बना लिया, उसके बाद जो है उसमें क्रम संख्या, छात्राध्यापिका कथन, छात्र कथन करेंगे, ऐसे टेबल बनेगा। फिर छात्राध्यापिका प्रश्न करती है बच्चों से कि बच्चों जब हमें भूख लगती है तब हम क्या करते हैं, तो छात्र क्या जवाब देंगे, भोजन करते हैं। फिर हम यहाँ से भोजन को उठाएँगे और उसको लेके हम नया प्रश्न बनाएँगे कि भोजन में हमें क्या-क्या मिलता है, क्या-क्या खाते हैं। तो छात्र क्या जवाब देंगे कि चावल, दाल, रोटी, सब्जी, दूध आदि हम खाते हैं। फिर हमने यहाँ से उठा लिया प्रश्न, इसी को लेके बनाएँगे कि चावल, दाल, रोटी, सब्जी, दूध आदि किस प्रकार का आहार है, तो हम क्या कहेंगे, ये एक संतुलित आहार है। फिर हम क्वेश्चन करेंगे कि अच्छा आप संतुलित आहार से आप क्या समझते हैं, तो अब छात्र यहाँ पे क्या हो जाएँगे, मौन हो जाएँगे। तो हमारा यही प्रकरण हो जाएगा। प्रकरण के बाद के लिए हम लिखेंगे उद्देश्य कथन करेंगे कि छात्रों आज हम विज्ञान विषय के अंतर्गत संतुलित आहार के बारे में विस्तृत अध्ययन करेंगे। संतुलित आहार के बाद उद्देश्य कथन के बाद नंबर आता है पाठ प्रस्तुतिकरण का। पाठ प्रस्तुतिकरण करने के लिए हम ऐसे एक टेबल बनाते हैं जिसके अंतर्गत क्रम संख्या, शिक्षण बिंदु, छात्राध्यापिका कथन, छात्र कथन और श्यामपट्ट कार्य लिखते हैं। तो इसमें हमारा पहला शिक्षण बिंदु है भोजन या आहार। तो हम प्रश्न पूछेंगे, छात्राध्यापिका प्रश्न पूछते हैं कि भोजन या आहार से आप क्या समझते हैं, छात्र क्या मौन हो जाएँगे।
हम स्पष्टीकरण देंगे कि भूख लगने पर हम पूरे दिन में जो कुछ भी खाते हैं उसे क्या कहते हैं? आहार कहते हैं। आहार दो प्रकार का होता है, संतुलित आहार और असंतुलित आहार। साथ ही साथ हम इधर श्यामपट्ट पर भी लिख देंगे कि पूरे दिन भर में खाए जाने वाला खाद्य पदार्थ भोजन या आहार कहलाता है। उसके बाद हम बोधात्मक प्रश्न पूछेंगे। बोधात्मक प्रश्न एक या दो आप अपनी इच्छा अनुसार जितना चाहे पूछ सकते हैं। तो मैंने एक प्रश्न पूछा कि आहार किसे कहते हैं, तो बच्चों ने जवाब दिया कि पूरे दिन भर में खाए जाने वाला खाद्य पदार्थ को भोजन कहते हैं। फिर हमारा दूसरा शिक्षण बिंदु है संतुलित आहार। शिक्षिका प्रश्न प्रश्न पूछती है कि संतुलित आहार से आप क्या समझते हैं, तो छात्र क्या है यहाँ पे मौन हो जाएंगे। तो शिक्षिका स्पष्टीकरण देगी कि संतुलित आहार से अभिप्राय ऐसे भोजन से है जिसमें समस्त आवश्यक पोषक तत्व उचित मात्रा में विद्यमान रहते हैं तथा शरीर की समस्त आवश्यकताओं की पूर्ति करते हैं। संतुलित भोजन में पर्याप्त मात्रा में पोषक तत्व जैसे कि कार्बोहाइड्रेट, वसा, प्रोटीन, खनिज लवण, विटामिन एवं जल विद्यमान रहते हैं। स्वस्थ रहने के लिए हमें संतुलित आहार लेना आवश्यक है। हमें अपने आहार में प्रतिदिन पौष्टिक भोजन पदार्थ जैसे कि दाल, चावल, रोटी, हरी सब्जी, दूध, फल आदि पर्याप्त मात्रा में लेना चाहिए। साथ ही साथ इधर ब्लैक बोर्ड पे भी दिखा दिया, श्यामपट्ट पे भी दिखा दिया कि भोजन जिसमें सभी आवश्यक तत्व होते हैं उसे हम क्या कहते हैं, भोजन संतुलित आहार कहते हैं। संतुलित आहार में क्या क्या चीज़ें मौजूद होनी चाहिए, तो कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा, खनिज लवण, विटामिन, ये सारी चीज़ें होनी चाहिए। उदाहरण भी दे दिया कि चावल, दाल, रोटी, सब्जी, हरी सब्जी, दूध, दही, ये सब किस चीज़ के उदाहरण है, ये संतुलित आहार के उदाहरण है। ठीक है, तो बोधात्मक प्रश्न हमने पूछ लिया कि संतुलित भोजन में कौन कौन से पोषक तत्व पाए जाते हैं, तो बच्चे जवाब दे देंगे कि क्या क्या पाए जाते हैं। संतुलित आहार में कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा, विटामिन, खनिज लवण एवं जल पाए जाते हैं। फिर हमने दूसरा प्रश्न पूछा कि अपने आहार में प्रतिदिन कौन सा भोज्य पदार्थ लेना चाहिए, तो छात्र क्या जवाब देंगे कि चावल, दाल, रोटी, हरी सब्जी, दूध, दही और फल लेने चाहिए। उसके बाद नंबर आता है तीसरे शिक्षण बिंदु का। तीसरा शिक्षण बिंदु असंतुलित आहार। तो छात्र शिक्षिका प्रश्न पूछते हैं कि असंतुलित आहार से आप क्या समझते हैं, तो बात छात्र यहाँ मौन हो जाएगा। तो इसका स्पष्टीकरण देगी, हम्म स्पष्टीकरण में देंगे कि वह आहार जो व्यक्ति की भूख शांत, जिसमें व्यक्ति की भूख शांत तो हो जाती है परंतु उसमें समस्त पोषक तत्व तो उपस्थित नहीं रहते हैं, असंतुलित आहार कहलाता है। उदाहरण के लिए यदि कोई व्यक्ति सदैव कार्बोहाइड्रेट या वसा युक्त भोजन ग्रहण करता है तो प्रोटीन और विटामिन न लेने के कारण वह व्यक्ति इस कमी से विभिन्न प्रकार के रोगों से ग्रस्त हो सकता है। उसी चीज को इधर से आमपट पे भी हमने लिख दिया कि असंतुलित आहार क्या है कि जिस आहार में समस्त पोषक तत्व उपस्थित नहीं रहते हैं असंतुलित आहार कहलाता है। जैसे कि पूरी, छोले, भटूरे आदि, ये सब जो है असंतुलित आहार है। फिर इससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछ दिया जिसे बोधात्मक प्रश्न कहा कि बोधात्मक प्रश्न पूछ लिया कि असंतुलित आहार किसे कहते हैं, तो छात्र क्या जवाब देंगे, वो आहार जिससे व्यक्ति की भूख तो शांत हो जाती है परंतु उसमें समस्त पोषक तत्व उपस्थित नहीं रहते हैं, असंतुलित आहार कहलाते हैं।
ठीक है, उसके बाद पुनरावृत्ति प्रश्न का नंबर आता है। तो पुनरावृत्ति में हमने तीन प्रश्न, चार प्रश्न जैसा भी आपको आता है आप बना सकते हैं। तो हमने यहाँ तीन प्रश्न बना दिया है कि आहार किसे कहते हैं, असंतुलित आहार से आप क्या समझते हैं और संतुलित आहार से आप क्या समझते हैं। तीन तरह के प्रश्न पूछ लिए। उसके बाद नंबर आता है श्यामपट्ट सारांश का। श्यामपट्ट सारांश को हमने पूरा जो भी चीज़ हमें पढ़ाना उसको सारांश के फॉर्म में लिखते हैं। जैसे आहार, पहला क्वेश्चन हमारा आहार था कि आहार किसे कहते हैं, तो आहार क्या है, पूरे दिन भर में ग्रहण किए जाने वाला भोज्य पदार्थ। फिर हमने पूछा संतुलित और असंतुलित आहार, तो दोनों के बारे में हमने लिख दिया कि संतुलित आहार क्या है, इसमें सभी पोषक तत्व पर्याप्त मात्रा में मौजूद रहते हैं, जैसे कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा, विटामिन तथा खनिज लवण। और असंतुलित आहार क्या है कि असंतुलित आहार इसमें सभी पोषक तत्व पर्याप्त मात्रा में मौजूद नहीं रहते हैं। ठीक है, उसके बाद ये हो गया श्यामपट्ट सारांश। श्यामपट्ट सारांश के बाद नंबर आता है गृह कार्य का। तो गृह कार्य में हम लिख देंगे कि बच, सभी बच्चे संतुलित आहार के बारे में याद करके आएंगे। तो ये था हमारा आज का lesson plan. अगले lesson plan में आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।